So hello my dear future doctors and parents, कैसे हैं आप सब? I think बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं आप सभी का दोस्त Dr.Abhishek. दोस्तों, NEET 2024 का रिज़ल्ट एनटीए ने थर्ड टाइम पब्लिश कर दिया है और अब बारी आती है MBBS एडमिशन की, यानी कि NEET की MBBS काउंसलिंग की। अब इस टॉपिक पे ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस अपलोड हो गई हैं कि कितने नंबर पे MBBS मिलेगा, कट ऑफ हाई रहेगा या कट ऑफ लो रहेगा, कितने रैंक तक बच्चों को MBBS मिलेगा। बहुत सारे सवाल बच्चों के दिलों में हैं। अगर आप भी 2024 की काउंसलिंग में अपेयर होने वाले हैं और आप MBBS एडमिशन लेना चाहते हैं तो मिनिमम कितने नंबर्स पे आप MBBS एडमिशन ले सकते हैं और गवर्नमेंट सीट कितने नंबर्स पे मिलेगी, आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। इसीलिए मैं आप सभी फ्यूचर डॉक्टर्स रिक्वेस्ट करूँगा कि आज की हमारी वीडियो आप एंड तक देखें, जिससे आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं। ठीक है, तो चलिए बिना एक भी सेकंड वेस्ट किए हुए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि MBBS का जो एडमिशन होता है वो किन तरीक़ों से हो सकता है। दो फेजेस होते हैं काउंसलिंग के। एक होता है NEET का AIQ यानी कि ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग, जिसमें टोटल गवर्नमेंट या जो प्राइवेट MBBS सीट्स हैं उनकी 15% सीट्स जो है आती हैं। इस काउंसलिंग में कोई भी डोमिसाइल यूज़ नहीं होता है, यानी कोई बच्चा किसी भी स्टेट को सेलेक्ट करके वहाँ पे MBBS एडमिशन ले सकता है। ठीक है, इस फेज़ के काउंसलिंग में एक बात समझिए, क्योंकि सीटें कम हैं, बच्चे ज़्यादा आते हैं, तो कट ऑफ प्रीवियस ईयर की तुलना में थोड़ी सी हाई रहेगी। ठीक है, ऐसे ही NEET की काउंसलिंग का सेकेंड फेज़ होता है स्टेट लेवल काउंसलिंग। ठीक है, ये हर एक स्टेट की अपनी वेबसाइट होती है, जैसे यूपी डीजीएमई यूपी की है, तो अलग-अलग स्टेट की काउंसलिंग साइट्स होती हैं, वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। स्टेट डोमिसाइल बहुत यूज़फुल होता है। ठीक है, यहाँ पर टोटल MBBS सीट्स की जो स्टेट की सीट्स हैं उनकी 85% सीट्स जो है वो ऐड होती हैं। ठीक है, कुछ एक स्टेट्स हैं जो ओपन स्टेट हैं, वहाँ पर दूसरे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बाकी की काफ़ी सारे स्टेट्स हैं, लगभग 20 से 22 स्टेट्स हैं, जहाँ पर सिर्फ उसी स्टेट के बच्चे जो है अप्लाई करते हैं। ठीक है, जिनके पास उस स्टेट का डोमिसाइल है। डोमिसाइल आप सबको पता है कि निवास प्रमाण पत्र होता है। अगर आपने उस स्टेट से टेंथ या ट्वेल्थ का रखा है तो आप एलिजिबल होते हैं, या अगर आपका वह जन्म स्थान है, आपका होम टाउन है, तो भी आप उसके बेस पे स्टेट डोमिसाइल को यूज़ कर कर उस स्टेट से MBBS कर सकते हैं। अब बात करते हैं 2024 के रिजल्ट को लेकर। देखिए, सबसे पहले एक बात समझिएगा, एक तो होता है मिनिमम नंबर्स, यानी कितने नंबर पे आप NEET की काउंसलिंग में अपेयर हो सकते हैं। आपको MBBS अगर प्राइवेट करना है तो भी क्वालिफाई करना होगा। गवर्नमेंट के लिए नंबर्स ज़्यादा होते हैं, बट प्राइवेट के लिए आप प्राइवेट में कम नंबर्स पे भी MBBS एडमिशन ले सकते हैं। अब अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, ठीक है, तो ये नंबर पहले 164 समथिंग था, जो कि अब रिड्यूस होके 162 हो गया है। यानी अगर आपके एक सौ बासठ नंबर हैं तो आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपने NEET क्वालिफाई कर लिया है। आप NEET की जो MBBS BDS एडमिशन की है या फिर आयुष की BMS, BHMS, BUMS admission की, दोनों ही काउंसलिंग में एलिजिबल होने के जो है काबिल हैं। आप दोनों में काउंसलिंग करा सकते हैं। बाकी ओबीसी की बात करें तो ये लगभग 127 नंबर है और एससी एसटी की इससे कम नंबर्स पे भी जो है वो काउंसलिंग में अपेयर हो सकते हैं। अगर जो लेटेस्ट रैंक की बात करें तो पहले जिन बच्चों के 660 नंबर आने पर रैंक 21,000 थी, वो अब क्योंकि 5 नंबर बच्चों के कट गए हैं तो वो जो है 655 आने पे लगभग 22,000 हो गई, 1,000 बढ़ गई है। कुछ बच्चों को फ़ायदा भी रैंक में हुआ है, जिनकी रैंक अब जो है काफ़ी हेल्पफुल करेगी उनको MBBS दिलाने में। तो ये सब बातें बात की हैं, मैं आपका बहुत समय नहीं लूँगा, मैं सीधे टॉपिक पे आता हूँ और बताता हूँ कि सेफ स्कोर क्या है अगर आप NEET की ऑल इंडिया कोटा में गवर्नमेंट MBBS सीट चाहते हैं। एक बात ध्यान रखिएगा कि 5 नंबर प्लस या माइनस हो सकता है, वो एक मानवीय जो है गलती है, वो किसी से सकती है, बट मैं आपको लगभग एक्यूरेट बता देता हूँ। अगर आप जनरल में जो है बिलोंग करते हैं या आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, जनरल और ओबीसी कट ऑफ लगभग सेम जाता है, एक दो नंबर का अप एंड डाउन होता है। जनरल के बच्चे अगर उनके नंबर 650 समथिंग है, 50, इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, कुछ भी 650 प्लस जनरल के हैं या ओबीसी के हैं, ऐसे बच्चों को NEET के ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग में गवर्नमेंट MBBS सीट मिलने की पॉसिबिलिटी 99% है। ठीक है, अब इसमें ही जनरल में कैटेगरी उनके पास होता है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट। अगर आप इस कैटेगरी के बच्चे हैं और आपके नंबर 645, 46, 47 है, यानी कि 645 प्लस है, तो आपको भी NEET की ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग में MBBS मिलने की स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी बनती दिख रही है। अब बहुत से बच्चे जो एससी या एसटी कैटेगरी में आते हैं तो इनके कितने नंबर्स आते हैं, तो मैं इनको अगर रैंक वाइज बात करूं तो अगर आपकी रैंक जो है एक लाख पैंतालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार के बीच में, यानी एक लाख चालीस हज़ार, एक लाख अड़तीस हज़ार, एक लाख पैंतीस हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार, ठीक है, एक पैंतालीस से कम में आ रहे हैं, तो आपको गवर्नमेंट MBBS सीट मिलने की पॉसिबिलिटी है। वहीं पर जो बच्चे एसटी कैटेगरी वाले हैं और इनकी रैंक एक लाख अस्सी समथिंग है या उससे कम है, नंबर्स की बात करें तो अगर जो बच्चे एससी कैटेगरी वाले हैं अगर उनके नंबर लगभग 510, 15, 20, 500 प्लस है तो उनको गवर्नमेंट सीट मिल सकती है, ठीक है। अगर नहीं ऑल इंडिया तो स्टेट में हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। और अगर एसटी कैटेगरी के बच्चे हैं और इनके नंबर 480 90 हैं, 480 प्लस हैं, तो ऐसे बच्चों को भी MBBS मिलने की संभावना है। हो सकता है कि ऑल इंडिया कोटा में जो बच्चे एससी हैं उनको 450 प्लस, सॉरी 550 प्लस पे MBBS मिले और एसटी वालों को फोर, फाइव फोर्टी प्लस पे मिले, थर्टी प्लस पे मिले, ठीक है। मतलब मुझे लगता है कि इस बार ऑल इंडिया कोटा में जो एससी कट ऑफ है वो प्रीवियस कई सालों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा हाई जाने वाला है। अगर 550 से ज़्यादा है, 55 है, 60 है, 65 है, तो मिल जाएगा एससी के बच्चों को ऑल इंडिया कोटा में MBBS. और एसटी के बच्चों को नंबर अगर 530 से ज़्यादा है, 30, 35, 40, 45, 50, तो ऐसे बच्चों को स्टेट को, ऑल इंडिया कोटा में MBBS मिलने की पॉसिबिलिटी बनती दिख रही है। हाँ, यही नंबर स्टेट कोटा में कम हो जाएंगे। जो नंबर 550 है वो आके 510, 515 या 490 आ जाएगा। जो बच्चे एसटी के लिए 530, 540 है वो रिड्यूस होके जो है स्टेट कोटा में 470, 480 आ जाएगा, ठीक है। तो स्टेट कोटा पे लेकर हम आपको अलग-अलग स्टेट्स की वीडियोस देते रहेंगे। इस वीडियो में तही आप सबने इसको देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।